आखिर भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु के समय क्यों आए थे पवन पुत्र हनुमान जी? क्या सचमुच भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु के समय वहां पर मौजूद थे वो? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय श्री बजरंगबली अवश्य लिखिएगा। जब जब भगवान श्री राम का नाम लिया जाता है, उनके साथ सदैव हमेशा उनके महान भक्त हनुमान जी का नाम भी अवश्य लिया जाता है, जो स्वयं भगवान शिव के ही अवतार थे। एक महाबली शक्तिशाली देवता जिन्हें हरा पाना किसी के भी बस की बात नहीं थी। यहाँ तक कि भगवान शिव हो, भगवान विष्णु हो, ब्रह्म हो या यम हो, कोई अन्य देवता हो, सभी से इन्हें भिन्न भिन्न प्रकार के वरदान प्राप्त हुए थे, जिसके चलते इनकी शक्ति कई अधिक गुना बढ़ गई थी। हम सब ये जानते हैं कि भगवान हनुमान जी आज भी चिरंजीवी हैं। वो त्रेता युग में स्वयं भगवान श्री राम के साथ भी थे और द्वापर युग में स्वयं भगवान श्री कृष्ण के साथ भी। Mahabharat में एक नहीं बल्कि सैकड़ों बार हनुमान जी का जिक्र मिलता है। जहां एक बार स्वयं उन्होंने भीम का घमंड चकनाचूर किया था, तो वहीं Mahabharat के युद्ध के दौरान वो सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन के रथ के ध्वज पर विराजमान हुए। हम सभी ये जानते हैं कि महाबली हनुमान जी ने कई प्रकार से द्वापर युग में अपनी उपस्थिति जाहिर की थी। वो प्रत्यक्ष रूप से भले ही पांडवों से एक या दो बार मिले हों, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से हमेशा उनके साथ में ही थे। अब जिनके साथ में स्वयं भगवान श्री कृष्ण खड़े हों, उनके पास आखिर भगवान हनुमान जी क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ही पहले भगवान श्री राम थे। वहीं द्वारका में भी कई बार भगवान हनुमान जी का जिक्र मिलता है, जहां स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें आमंत्रित किया, वो भी सिर्फ और सिर्फ उनकी पत्नी सत्यभामा और सुदर्शन और गरुड़, साथ ही साथ बलराम जी का घमंड चकनाचूर करने के लिए। कहते हैं Mahabharat के युद्ध के समय में वो प्रत्यक्ष रूप से सबके सामने आए थे, जहां पर स्वयं भगवान श्री कृष्ण के कहने पर और अर्जुन की विनती करने पर ही वो स्वयं उनके शक्तिशाली रथ के ध्वजा में विराजमान हुए थे, जिससे अर्जुन की शक्ति और अधिक गुना बढ़ गई थी, क्योंकि उनका रथ किसी साधारण या दिव्य बाण से छूने पर चकनाचूर नहीं हो सकता था। लेकिन Mahabharat का युद्ध खत्म होने के पश्चात में वो वापस पुनः अपने स्थान में चले गए थे, जहां वो सदैव भगवान श्री राम का जाप करते रहते थे। Mahabharat का युद्ध अधर्म पे धर्म के विजय का प्रतीक था और जहां पर भगवान श्री कृष्ण ने कूटनीति और अपने तपोबल के कारण अधर्मियों का नाश कर दिया था और धरती से सभी अधर्मियों को मिटा दिया था, जिसके बाद में उन्होंने अंत में अपना शरीर त्याग कर बैकुंठ धाम की तरफ प्रस्थान करने का निश्चय किया और Mahabharat खत्म होने के 36 वर्ष बाद स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने अपना देह त्यागा, इसके पीछे भी पूर्व जन्म त्रेता युग के समय का ये श्राप मौजूद था, जो कि स्वयं बाली की पत्नी ने उन्हें दिया था, और वो बाली ही था जो एक शिकारी के रूप में आकर भगवान श्री कृष्ण के पैर पर उन्हें मृग समझकर वार कर देता है, एक बाण छोड़ देता है, जिसकी वजह से स्वयं भगवान श्री कृष्ण को अपना देह त्यागना पड़ा था। लेकिन यहाँ एक सवाल उठता है कि जब हनुमान जी को ये बात का ज्ञात हुआ तो हनुमान जी क्यों नहीं भगवान श्री कृष्ण को रोकने आए? क्या हुआ जब स्वयं हनुमान जी को यह पता चला कि उनके आराध्य भगवान स्वयं इस धरती को छोड़ने वाले हैं और बैकुंठ धाम की तरफ प्रस्थान करने वाले हैं? क्या हनुमान जी उनसे मिलने आए थे? तो दोस्तों हम आपको इस बारे में विस्तार से बता देते हैं कि हनुमान जी भली भांति जानते थे कि भगवान श्री कृष्ण कौन हैं, और इसके साथ ही हनुमान जी में भक्ति और साधना की शक्ति इतनी प्रबल थी कि वो सांसारिक मोह माया, दुख और सुख से भी परे थे। इसीलिए वो ये सब बात भली भांति जानते थे कि भगवान श्री कृष्ण किस प्रकार इस धरती पर आए हैं और किस प्रकार प्रयोजन पूर्ण कर कर वो इस धरती से जा रहे हैं। ऐसा ही संदर्भ हमें त्रेता युग में रामायण के दौरान भी मिलता है, जब स्वयं हनुमान जी के डर के कारण श्री राम को अपनी अंगूठी पाताल लोक में गिरानी पड़ी थी, क्योंकि वो जानते थे कि हनुमान जी उन्हें बैकुंठ धाम जाने नहीं देंगे, और जिसके बाद में वासुकी नाग की सहायता से उन्हें श्री राम की हजारों अंगूठियों के बारे में पता चला। दरअसल जब राम जी का अवतार लेकर बैकुंठ लोक से धरती पर आए भगवान विष्णु जी के सारे कार्य समाप्त हो गए तो उन्हें वापस अपने बैकुंठ धाम जाना था, जिसके लिए उन्होंने यमराज जी से कहा। लेकिन यमराज जी भगवान श्री राम के प्राण लेने से डरते थे। भगवान श्री राम की मृत्यु में सबसे बड़ी बाधा उनके प्रिय भक्त हनुमान जी थे, क्योंकि हनुमान जी के होते हुए यम की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो राम के पास तक पहुंच सके। इसीलिए श्री राम ने अपनी अंगूठी को महल के फर्श के एक छेद में गिरा दिया और हनुमान जी से कहा कि उसे खोज कर ले आइए। हनुमान जी ने अपना रूप छोटा कर लिया और वो एक भंवरे के आकार के बन गए और उस अंगूठी को ढूंढने के लिए छेद में उन्होंने प्रवेश ले लिया। वो छेद केवल एक छेद नहीं बल्कि सुरंग का एक रास्ता था जो सांपों के नगर नागलोक को जाता था। हनुमान जी नागों के राजा वासुकी जी से मिले और अपने आने का कारण बताया। वासुकी हनुमान जी को नागलोक के मध्य में लेकर गए, जहां अंगूठियों का एक पहाड़ जैसा ढेर लगा हुआ था। हनुमान जी सोच में पड़ गए कि वो यहाँ कैसे उसे ढूंढ पाएंगे, क्योंकि ये तो भूसे में सुई ढूंढने के जैसा था। लेकिन सौभाग्य से उन्होंने जो पहली अंगूठी उठाई वो राम जी की अंगूठी ही थी। हनुमान जी आश्चर्यचकित रह गए और उत्सुकता से उन्होंने दूसरी अंगूठी उठा करके देखी। ये अंगूठी भी राम जी की ही थी। वास्तव में वो सारी अंगूठी जो उस ढेर में थी वो राम जी की अंगूठियां ही थी, सब एक जैसी थी। इसका क्या मतलब है ये हनुमान जी को समझ नहीं आ रहा था। वासुकी जी मुस्कुराए और बोले कि इस संसार में जो आता है और सृष्टि के विनाश के चक्र से गुजरता है तो उसे एक दिन इस सृष्टि को छोड़कर वापस जाना ही होता है।
हनुमान जी को वासुकी जी की बातें बहुत ही अजीब लग रही थी, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। लेकिन वो इतना जरूर समझ गए थे कि उन्हें अंगूठी लाने के लिए राम जी ने यूं ही नहीं भेजा, इसके पीछे जरूर कोई कारण है। वो तत्काल धरती पर पहुंचे और भगवान राम के महल के बाहर उनकी रक्षा करने लगे। तभी वहां यमराज जी का आगमन हुआ। यमराज जी हनुमान जी को देखकर चकित रह गए। यमराज जी ने हनुमान जी से कहा कि रास्ते से हट जाइए, अब भगवान राम जी का अंतिम समय आ चुका है, मुझे उन्हें वापस उनके धाम में ले जाना ही होगा। हनुमान जी ने कहा कि मेरे रहते ऐसा कभी नहीं हो सकता, अगर आप अंदर जाना चाहते हैं तो पहले आपको मुझसे युद्ध करना होगा। फिर वीर हनुमान और मृत्यु के देवता यमराज के बीच में युद्ध आरंभ हो गया। हनुमान जी ने अपनी गदा से प्रहार करना शुरू कर दिया। यमराज जी ने भी अपनी गदा से उसका उत्तर दिया। यमराज जी और हनुमान जी का युद्ध खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। ऐसा लग रहा था कि हनुमान जी या फिर यमराज जी किसी न किसी की आज मृत्यु जरूर होगी। हनुमान जी का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच चुका था। उन्होंने यमराज जी पर बड़ी ही तीव्रता के साथ अपनी गदा से एक प्रहार किया। यमराज जी कुछ समझ पाते उससे पहले हनुमान जी की गदा उनके मस्तक पर जा लगी और यमराज जी मूर्छित होकर नीचे गिर गए। जब यमराज जी की मूर्छा टूटी तो उन्होंने देखा कि वहां पर श्री राम मौजूद हैं। भगवान श्री राम ने हनुमान जी से कहा कि यमराज को मैंने ही बुलाया है, अब मुझे अपने धाम वापस जाना ही होगा, मेरा जाने का समय आ चुका है। फिर भगवान राम ने यमराज जी से कहा कि अब आप मुझे दूसरे लोक ले जा सकते हैं। इस तरह यमराज जी रामचंद्र जी को लेकर वहां से अंतर ध्यान हो गए। आइए अब बात करते हैं कि क्या सचमुच हनुमान जी भगवान श्री कृष्ण से मिलने आए थे? तो इसका जवाब है नहीं। हनुमान जी सदैव भगवान श्री राम का निरंतर जाप करते रहते हैं। उनके मन में केवल भगवान श्री राम ही मौजूद हैं। उनको ये ज्ञात था कि भगवान श्री रामचंद्र ना तो कहीं जाते हैं और ना ही कहीं से आते हैं, वो तो हमेशा ही उनके हृदय में वास करते हैं। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण के प्रस्थान करते समय ना ही हनुमान जी दुखी थे और ना ही उनकी आंखों में आंसू निकल रहे थे। और अगर रही मिलने की बात तो ऐसा कहा जाता है कि हनुमान जी प्रभु श्री राम के अथवा श्री कृष्ण के परम भक्त कहलाते हैं। इसीलिए भगवान के बीच में आंतरिक मन में यानी कि आंतरिक तरंगों से हमेशा मिलन होता रहता है। इस प्रकार से कहा जा सकता है कि स्वयं श्री कृष्ण और हनुमान जी अपने अंतर्मन से हमेशा एक ही साथ रहते हैं और हनुमान जी हमेशा अपने भगवान के ध्यान में लगे रहते हैं। इस प्रकार से भगवान स्वयं हनुमान जी के साथ उनके अंतर मन में विराजमान रहते हैं। इसीलिए दोस्तों सच्ची श्रद्धा के साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय श्री हरि विष्णु, जय श्री कृष्ण और जय श्री बजरंग बली अवश्य लिखिएगा।